हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे चैनल पुस्त अग्यान में दोस्तो, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ के इंग्लिस बुक लिट्रेचर रीडर का फोर्थ चैप्टर, कीपिंग इट फ्रॉम हेरोल्ड का हिंदी एक्स्प्लेनेशन कीपिंग इट फ्रॉम हेरोल्ड यानि की हेरोल्ड को बताना या हेरोल्ड तक किसी भी बात की जानकारी को पहुँचाना तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए इसको हम लोग शुरू करते हैं हैरोल्ड दस साल का एक नव यूवक था चुकि वो दस साल का था लेकिन उसे बच्चा कहलवाना जो था वो बिल्कुल ही पसंद नहीं था इसलिए वो नहीं चाहता था कि कोई भी ब्यक्ति उसे बच्चा का है पिछले साल में वो अपने विद्याले में डिक्टेशन और अपने स्कूल में वो बहुत सारा इनाम भी हासिल कर चुका था चुकी वो एक तेज बिलक्षन बुद्धी का था इसलिए इसकूल में उसे बहुत सारे इनाम भी मिले हुए थे उसकी मा स्रीमती मिसेज ब्रैम्बिल को बहुत ही गर्व था कि वो हैरोल्ड जैसे बच्चे की मा है तथा उन्ही के कारण यह बिलक्षन परतिभा इस संसार में आई है हैरोल्ड और द्वीत ये था और वो बाकी जितने भी बच्चे थे उनसे ये बिलकुल ही अलग था वो पुर्नतिया अपनी जो समय था वो पुष्टक के परती वो समर्पित करता था अधिकतर समय वो किताबों के साथ ही लगा रहता था पढ़ने लिखने में उसका बड़ा ही मन लगता था वो अच्छाई और बुद्धी का एक प्रसस्निय नमुना था या हैरोल्ड का पुर्नतावाद ही था जिससे उसके माता पिता को सच की कुर्बानी देनी पड़ी उसके पिता बिल और उसकी मां मिसेज ब्रैंबली जो थी वो नहीं चाहते थे कि जो हैरोल्ड है उसे अपने पिता की सच्चाई पता लग सके उन्होंने जान बुचकर सच को हैरोल्ड से छिपाया कि उसका जो पिता है एक बेवसाई मुक्यबाज है और बाकी जितने भी जो लंदन के लोग हैं वो उन्हें उनके गुसेल सभाव के कारण योंग पौर्की के रूप में अधिक जानते थे बिल की सच्ची पहचान हैरोल्ड से छुपाई गए थी जब वो बच्चा था इसका उस पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता था लेकिन जब उसने चीजों को जानना सुरू कर दिया तब मिसेज ब्रैंबली ने अपने पती को मनाया कि वो इस बात को हैरोल्ड से छिपाए रखें नहीं तो हो सकता है कि कुछ समय के बाद उसके जो बच्चा है हैरोल्ड है वो अपने पिता से नफरत करने लगे कि उसके जो पिता है वो बड़े ही गुसेल सोभाव के हैं तथा वो एक मुक्के बाज हैं मेजर परसी एस्टॉक जो मिसेज ब्रेंबली का भाई था उसे भी यह सलाह दिया गया था तथा यह बताया गया था कि वो भी इस बात का जिक्र कभी भी हैरोल्ड के सामने ना करें कि उसके जो पिता हैं वो एक गुसेल सोभाव के बैक्ती हैं तथा वो एक मुक्के बाज ह हमेशा उसे यानि कि परसी स्टॉक को हिदायत दी जाते थी कि वो कभी भी या नहीं बताए कि जो लंदन निवासी हैं या लंदन के जो लोग हैं उसे योंग परकी के नाम से जानते हैं यदि हैरोल्ड एक आम बच्चा होता तो वो बिल की पहचान को उससे कभी भी नहीं चुपातें वो बिल के बारे में उसे बता देतें लेकिन चुकि वो बाकी बच्चों से बिलकुल भी अलग था तथा पढ़ने लिखने में वो बहुत ही अधिक बुद्धिमान था इसलिए उसकी मा और बिल जो है ये नहीं चाहते थे कि उनकी जो चाया है उसके जो पिता बिल है उसकी जो चाया है वो बच्चे के उपर पढ़ जाए इसलिए वे बिल की जो सच्चाई है पहचान है उससे छुपाते रहते थे दोनों बिल और उसकी पतने इस आश्चरजनक बच्चे से थोड़ा सा घबराते भी थे हेरोल्ड बंसावली नियम को हमेशा अपने दिमाग में अग्रसर रखता था और उसका जो पिता है वो बाहुबल की और मुड़ गया उसे यह विश्वास दिलाया गया कि उसका जो पिता है यह एक ब्यवसाईक यातरी है कुछ समय के बाद हेरोल्ड को भी लगने लगता है कि हाँ सच में जो उसके पिता है वो एक ब्यापारी है तथा एक हमेशा ब्यापार के कारण घर से अलग रहते हैं तथा ब्यापार के लिए दूर दराज देशों में जाया करते हैं अपने ब्यक्तिगत जीवन में Mr. Brambley एक सबसे बिनम्र और उपकारी इनसानों में से था यानि कि Mr. Brambley यानि कि जो बिल है इनका पूरा ना Mr. Brambley बिल है ठीके वो एक बड़ा ही बिनम्र और उपकारी इनसान में से थे वो असानी से प्रभावित और मनाया जा सकते थे वो सदा दूसरों के सामने समर्पन किया करते थे तथा दूसरों के सामने किसी भी बात को वो मान जाते थे हेरोल्ड का नामाकरन भी उसके उपर एक कुर्बानी लेकर आया था उसके हेरोल्ड के जो माता पीता थे उन्होंने सोचा था कि यदि लड़का हुआ तो वो अपने बच्चे का नाम जॉन ऐल सुलिवन के नाम पर जॉन रखते और यदि लड़की हुई तो वो मिस मैरी लियोंड के नाम पर मैरी रखना चाते थे वो चाते थे कि लड़का और लड़की का नाम इन्ही के नामा करण पर हो लेकिन जब मिसेज ब्रैंबली ने बच्चे का नाम हैरोल्ड चुना तो उसने सरवच अच्छे स्वभाव से अपने सुजाओ को वापस ले लिया कि नहीं वो अपने बच्चे का नाम जौन नहीं रखेगी इसलिए उन्होंने अपने बच्चे का नाम हैरोल्ड रखा इस सांदार आदमी की कोई भी ब्यक्ति पसंद किये बिना नहीं रह सकता था वो एक बेवसाई मुक्य बाज था यानि कि जो बिल था या उसे मिस्टर ब्रैंबली भी कह सकते थे वो एक बेवसाई मुक्य बाज था लंदन में कोई ऐसा ब्यक्ति नहीं था जिसे वो अपने बाएं मुक्य के वार से 20 राउंड के मैच में न हरा सके वो अपना नाम अखबार तथा प्रेस में नहीं लाना चाता था चुकि वो जानता था कि अगर अखबार तथा प्रेस में उसका नाम अगर आएगा तो हेरोल्ड को अगर इसके जानकारी कहीं से अगर मिल जाती है कि उसके पिता मुक्यबाज है तो साइद वो नफरत करने लगे इसलिए वो डरता था और उसे वो हेरोल्ड से छुपाना जरूरी समझता था वो मिसेज ब्रैंबली और उसके भाई मैजर परसी के सामने एक सरमीले केकड़े की तरह बन जाता था लेकिन पूरी दुनिया के सामने वो एक बड़ा ही गुसायल तथा एक बहुत ही बड़ा मुक्यबाज था कुछ समय के बाद दिरे दिरे समय बितने लगता है और एक सप्ता के अंदर ही बिल को अमेरिकन मॉर्फी से एक 20 राउंड का मुकाबला यानि की नैसनल एस्प्रोटिंग क्लब में लड़ना था एक मुकाबला उसे लड़ना था वो वाइट है नामक अस्थान पर प्रसिक्षन ले रहा था जैरी फिसर जो था उसके प्रसिक्छक थे या टीचर थे जिससे वो सिखता था जो जैरी फिसर थे वो बिग्यापन में विष्वास करता था वो चाहता था कि उसका जो सिस्से है बिल ब्रैम्बली उसके बारे में बिग्यापन दिया जाएं तथा बिग्यापन में बताया जाएं ताकि इस मैच को देखने के लिए दूर दराज से बहुत सारे लोग आ जाएं वो इस बड़ी घटना का अखबार में अच्छा खासा अस्थान भी चाहता था लेकिन बिल अपना नाम अखबार में आने देना नहीं चाहता था वो चाहता था कि अगर अखबार में कहीं भी अगर उसका नाम आया तो साइद उसका बेटा हेरोल्ड अगर पढ़ लेता है या मेल में उसे देख लेता है चुकि वो नियमित रूप से अपने मेल को पढ़ता रहता है अगर मेल के दोरा उसे पता लग जाएगा तो वो जान जाएगा कि उसके पता असल में कौन है इसलिए हेरोल्ड के लिए बिल ने आखरी समय पर मुकाबले से अपने नाम को हटा लिया वो नहीं चाहता था कि उसका जो असली जो पहचान है वो अपने बेटे तक पहुँच जाए मिसेज ब्रैंबली कभी भी बिल के बेवसाय को पसंद नहीं करते थी वो नहीं चाहते थी कि उसका जो पती है वो इस तरह से मुक्केबाजी करे लेकिन वो जानती थी कि एक बेवसाय मुक्केबाज के रूप में बिल ने काफी पैसा कमाया था इस पैसे ने उन्हें हेरोल्ड को एक ड्यूक जैसी सिख्षा देना संभव बनाया मुकाबले में बीजेता को 500 पौंड और हारने वाले को 125 पौंड मिलने वाले थे लेकिन मिसेज जो ब्रैम्बली थी वो चाहती थी कि अगर कास उसका जो पती है वो खेलता इस मैच में या इस मुकाबले में अगर वो सामिल होता तो यह जो पैसे हैं 500 पौंड अगर वो उन्हें मिल जाता तो हेरोल्ड की सिख्षा पे इसे खर्च किया जा सकता था या हेरोल्ड के पढ़ाई लिखाई में इसे लगाया जा सकता था लेकिन ऐसा हुआ नहीं अंतिम समय में जो बिल है वो मैच से अपना जो नाम है उसे निकाल लेता है और अपने बेटे के खातिर वो मैच से बाहर हो जाता है उसे अपने भाई परसी का बिल को मुकाबले से हट जाने का मुर्खतापुन सुझाओ भी पसंद नहीं आया था मिसेज जो ब्रैमली थी उसके भाई भी उससे कहता था कि नहीं उन्होंने ये अच्छा नहीं किया कि उन्होंने अपना नाम मुकाबले से हटा लिया जैरी फिसर ने बिल के मुकाबले से हट जाने को बहुत ही दयालूता से नहीं लिया उसने सोचा कि उसके साथ बहुत ही बुरा बेवहार हुआ था उसे बिल पर गर्व था वो जानता था कि जो बिल है ये अच्छा परदर्सन कर सकता था लेकिन अब वो बिल से सबसे अधिक नफरत करता था वो बदला लेने के लिए मचल रहा था वो चाह रहा था कि किस तरह से वो बिल से बदला ले उसे अब उसने इस भेद को खोलने के लिए कि जो उसका बेटा हैरोल्ड है इसको वो बताना चाह रहा था कि एक्चुल में उसके जो पिता हैं बिल हैं वो एक मर्चिंट नहीं है एक यात्री नहीं है और एक बेवसाई नहीं है वो बताना चाहता था या उसने बाद में उसके बेटे जो है हैरोल्ड उसे बता भी दिया कि उसके जो पिता हैं वो एक मुक्केबाज हैं तथा एक गुस्सैल आदमी है जो योंग पौरकी के नाम से जाना जाता है हर एक आदमी इस बात को सुनकर बड़ा ही भोचक रह जाता है जैसे जेरी फिसर ने बिल की असली पहचान का भेद बता दिया हो हैरोल्ड को बेवसाइक मुक्केबाजी में काफी रुची थी जो हैरोल्ड था बिल का जो बेटा था उसे मुक्केबाजी में बहुत ही अधिक रुची था वो चाहता था कि मुक्के बाजी में वो जाए और मुक्के बाजी को वो आनंद ले तथा उसे देखे योंग पॉर्की के सामने जीमी मॉर्फी दस राउंड भी नहीं टिक पाएगा इस बात को कि उसका जो पिता है वो योंग पॉर्की है छिपाने को उसने एक सड़ा हुआ फैसला करार दिया उसने कहा कि उसके पिता ही योंग पॉर्की है लेकिन उसे आज तक इस बात की जानकारी नहीं थी उसे अपने पिता पे गर्व हो रहा था उसके स्कूल में एक जो उसका दोस्त था जो इस बात पे घमंड करता था कि उसने फिलिपियन एसकॉर्ट के आटोग्राफ ले लिये थे उसके साथ ही जो थे हैरोल्ड को चस्मुदीन कहकर बुलाते थे अगर उन्हें पता होता कि उसका जो पिता है वो योंग परकी है तथा यहां का एक बहुत ही मसुहूर मुक्यबाज है तो साथ उन्हें वो चस्मुदीन कहकर नहीं बुलाते मुकाबले से हट जाने का निर्नाय एक सबसे बेहुदा फैंसला था वो मुक्यबाजी करते हुए अपनी बाप की एक तस्बीर लेगा और उस पर घमंड करता फिरेगा इस बात की जो मलाल है हैरोल्ड को हमेशा रह गई बिडमना यह थी कि जिस चीज को हैरोल्ड के माता-पिता छिपाना चाहते थे वो उसके लिए सबसे बड़ा एक सम्मान हो सकता था लेकिन ऐसा नहीं हुआ चुकि उसके माता-पिता ने सुरू से ही अपनी जो पहचान है हैरोल्ड से छुपा कर रखा था तो दोस्तो यह था इस चैप्टर का ही एक हिंदी सौट एक्स्प्लेनेशन तो इस वीडियों बस इतना ही मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए तब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद